अगर आपका मेत, फिजिक्स, केमेस्ट्री और बायलोजी की किसी क्यूशन में डाउट है तो आपको इस क्यूशन का फोटो खिंच कर उसको क्रॉप करके सेंड करना है तुरूंत वीडियो सोलिशन के साथ आपको आपका अनसर मिल जाएगा और आप क्लास 6-12 निट, IIT, J-Mans और अडवन्स की भी तहरी कर सकते हैं तो इभी डिस्क्रिप्शन में जाएए और डाउटनेट के इस अप्लिकेशन को डाउनलोड कीजिए डाउट हो तो डाउटनेट करो आप 84-400-400 इस नम्मर पर भी आप अपने क्यूशन का फोटो क्रोप करके सेंड कर सकते हैं वहाँ पर भी आपको आपके क्यूशन का आंसर वीडियो सोलिशन के साथ मिल जाएगा हलो प्यारे बच्चों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ककसा दस गनीत और ककसा दस गनीत का एक पेपर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो आपके मोस्ट इंपोर्टेड है यानि उस पेपर में आपके 30 कुशन है जो 30 questions आपके most important है यानि उन्हे questions में आपके 2020 की exam में पुछे जाएंगे तो आपको वो paper पूरा त्यार करना है और paper को बताने से पहले आप सभी से मेरी एक request है यदि अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए और bell icon को press कर लीजिए और अभी तक यदि आपने हमारे telegram group को join नहीं किया है तो telegram group को भी join कर लीजिए क्योंकि वहाँ पर भी जितने भी आपके study material notes हैं PDF हैं all subject की वहाँ पर उपलब्द गरवाई जाती है तो telegram group है उसको जरूर आप join कीजिए और cushions है वो मैं start करता हूँ कि mates की कुशन है और all important कुशन है जो आपके exam में पूछे जाएंगे तो गनीत का जो paper आता है आपके board exam का वो आता है आपके 80 नमर का यानि total पूर्णा के 80 नमर अब 80 में से आप इस paper में से 75 plus नमर आप आराम से plus कर सकते हैं यानि cover कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको यह paper पूरा त्यार करना होगा मादे मिक दो प्रिक्षा 2020 की प्रिक्षा के लिए imported है और इसमें all important कुशन है तो सारे कुशन आपको त्यार करने है अब paper में आपके कितने section आते हैं चार section आते हैं के जिसमें आपके एक से दस तक की कुशन आते हैं जो आपके एक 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 क क्या आते हैं यहनि सोट कुशन आते हैं उसके बाद में ग्यारा से पंदरा तक की कुशन आते हैं वो आपके दो नमरी आते हैं जो आपके part 2 होता है section 2 होता है और उसके बाद में 16-25 जो आपके section C होता है भाग से होता है उसमें आपके 3-3 के question आते हैं उसके बाद में जो last section आता है आपके उसमें 26-36 तक के question आते हैं जो आपके 6-6 number के होते हैं तो यह paper इसी तरीके से बनाया गया है और सारे question आपके important है तो इसमें पहला जो भाग A है यह आप देख सकते हैं अच्छे से इसमें पहला question क्या लिखा है कि जो सुत्र एका दिकेन पुर्वेण है सुत्र एका दिकेन पुर्वेण द्वारा 103-197 का गुना कीजिए यानि जो वेदिक गणीत है वेदिक mathematics है उस प्रसनावली से question लिया गया है आपके और सुत्र एका दिकेन पुर्वेण द्वारा आपको 103-197 को गुना करना है और तुगुना कर सकते हैं आप इनमें अराम से और इजी question है एक नमर गाएगा इजाम में उसके बाद में दूसरा जो परसन है वो भी आपके वेदिक गणीत का ही है सुत्र प्रावरते द्वारा यानि जो सुत्र प्रावरते विदी है उस विदी का प्रियोग करना है आप आपको उस विदी के प्रियोग से आपको 13x-14 बराबर 9x-10 इसको क्या करना है आपको हल करना है ये भी आपके एक अंक का कुशन है और उसके बाद में जो तीसरा कुशन है लंबी विभाजन प्रिकिरिया का उप्योग किये बिना साथ बटे असी इसका दस्मनलों पर सार ग किरिया है उसका प्रियोग किये बिना आपको साथ बटे असी है उसका आपको दस्मनलों पर सार ग्याद करना है चोथा कुशन है आपके त्रिकोन मित्ति से है और काफी इंपोर्टेट कुशन है कुशन का है आप पढ़ सकते हैं मान ग्याद कीजिए 10-36 डिगरी 10-17 डिगर इनमें से आपको दो कौन बदलने है और उससे आपको सारल करना है काफी इंपोर्टेट कुशन है यह भी उसके बाद में अगला कुशन है आपके मान ग्याद कीजिए यानि मान ग्याद करना है 2-10-30 डिगरी और अपोन 1-10-30 डिगरी इसमें आपको कुशन है 10-30 का मान गया है वो क्या दिया गया है चेटा कुशन दिया गया है आपको काफी इंपोर्टेट है यदि किसी त्री भुज की दो मादिकाई समान हो तो वह त्री भुज का प्रकार बताईए यानि एक त्री भुज है और उसकी दो मद्दिकाई समान हो तो वह कौन सा त्री भुज हो उस तरी भुज़ का परकार बताना है अगला क्यूसन है आपके काफी इंपोर्टेट है साथ का यदि सरवागसम वर्तों में चाप बराबर हो यदि सरवागसम वरितों में चाप बराबर हो तो उनकी संगत जिवाओं का अनुपात लिखिये कि कोई वरित हैं और उनमें जो सर आठ हुआ परसन है दो पासों को फेकने पर अंको का योग साथ आने की प्राइकता ग्याद किजिए यानि दो पासे हैं उनको फेंकने पर एक साथ फेंकने पर अंको का योग साथ आने की प्राइकता आपको ग्याद करनी है अगला कुशन है आपके नो का चोराए के किनारे एक खंबे के सिर्ष पर लगे CCTV केमरे से सड़क पर किसी का उनेयन कौन 45 डिगरी है और खंबे के आधार से कार की दूरी 15 मीटर है तो खंबे की उन्चाई गयात कीजिए यानि चोराए के किनारे एक खंबे के सिर्ष पर लगे CCTV केमरे से सड़क पर किसी का उनेयन कौन 45 डिगरी है और खंबे के आधार से कार की दूरी 15 मिटर है तो खंबे की उन्चाई के आथ किजिए ये भी important कुशन है और दसवा कुशन है आपके रोग दरस्टी दूरी का समीकर लिखिये ये आपके सड़क सुरुक्षिया का most important कुशन है इसमें आपको सुत्र लिखना है जो रुकने की दूरी है उसका सुत्र लिखना है बारा वाला कुशन है वे बड़ी से बड़ी संख्या ग्याद कीजिए जिसमें 852,1065,1491 को भाग दिया जा सके और सेस्पल क्या पराप्तो सुनने पराप्तो तेरवा कुशन है एक संकू की तिरिये कुँचाई और तिरिया का अनुपाद दे रगा है साथ अनुपाद चार और यदि इसके वक्र प्रष्ट का सित्रफल 792 में वरक सेंटीमिटर है तो इसकी तिरिया ग्याद कीजिए ये भी इंपोर्ट कुशन है चोदा वाला कुशन हैं एक गड़ी की मिनट की सुई 10.5 सेंटीमिटरो लंबी है मिनट की सुई दुवारा 10 मिनट में बनाए गए 30 गंट का सित्रफल याद कीजिए यानि एक गड़ी है उसके मिनट की सुई है वो 10.5 cm लंबी है मिनट की सुई दुवारा 10 मिनट में बनाए गए 30 गंट का सित्रफल गयाद कीजिए पंदरुआ कुशन है एक कार 20 किलोमीटर प्रती गंटा की गती से चल रही है तदा प्रते गंटे के अंत में 10 किलोमीटर प्रती गंटा की गती को बढ़ाना प्रारम करती है तो वह समय गयाद कीजिए जिसमें कार की गती 80 किलोमीटर प्रती गंटा हो जाए उसके बाद में अगला सेक्षन है आपके भाग सें तो भाग सें में आपके बड़े वाले कुशन आएंगे तो यह आपके 16 का कुशन है जो आपके 3 के जिप्टर से है पॉलिनोमियल से यह नि बहुपद से तो इसमें बहुपद एफ एक्स का मान दे रहे है एक्स क्यूब भाग देने पर भाग फल और सेस्पल अक्स माइनस टू और माइनस टू अक्स प्लस च्यार प्राप्त होता है तो भावपद जी एक्स ग्याद कीजिए यह वी काफी इंपोर्ड़ेट कुशन है उसके बाद में अगला कुशन है आपके 17 का काफी इंपोर्टेट है समांतर स रेडी 3579 इसमें 201 का अंतिम पद से पांच वपद ग्याद कीजिए यानि एक समांतर स्रेडी दे रहे हैं और इसका आपको अंतिम पद से पांच वपद ग्याद करना है अठार हुआ कुशन है 25 मीटर उन्चे एक इस्तंब के सिर्ष से एक मिनार के सिर्ष का उन्हें कौन औ रफ्र हैं तो मीनार की उन्चाई जात कीजिए ये कुशन भी आपके काफी इंपोरेट है अगरा क्युशन है आपके गुपनिस का है कि एक समदी भाव तरी बुजmarkt तरी बुजए जिसका कौन सी क्या है समकौन सिद करना है कि AB का स्कॉाइर बराबर टू एसी का स्कॉाइर 20 का क्युशन है सिद कीजिए कि 3 भुज की भुजाओं के लंब समधिवी भाजक संगामी होते हैं सिद करना है कि 3 भुज की जो भुजाएं हैं उनके जो लंब है वो समधिवाजक संगामी होते हैं अगला क्यूशन है आपके 21 का सिद कीजिए कि वृत के बाहर इस्थित किसी बिंदू से वृत पर खिंची गई दो इसपर्स रेखाएं परस पर समान होती है सिद करना है कि वृत के बाहर इस्थित किसी बिंदू से वृत पर खिंची गई दो इसपर्स रेखाएं परस पर क्या हो समान हो 22 का क्यूशन है किसी बिंदू O पर 2.4 cm तरिजा लेकर वृत बनाईए और इसमें 60 डिगरी का कौन बनाती हुई दो तिरजाएं O A ओबिक की रचना करके A और B पर इसपर सरेखा कीचिए जो परस पर बिंदू T पर परतिछेद करती है काफी important कुशन है आपके construction का है जो रचना वाला जो चेप्टर है आपके उसका है और 23 वाला क्यूशन है आपके 58 मीटर वाले वरिगाकार गास के मेदान के सीरों पर दो वरताकार भाग जोडने का परस्ताव है परतेक वरिद का केंदर वरग के विकिरनों का परतिछेद बिंदू O है तो पूरे मेदान का चितरफल ग्याद कीजिए काफी important कुशन है ये भी अच्छे से त्यार करना है आपको और 24 वाला कुशन है आपके एक बेलन की उन्चाई वद तिरिज्या करम से 7.5 और 3.5 इमी है इसके संपूर्ण प्रष्ट का चितरफल और वक्र प्रष्ट के चितरफल का अनुपात ग्याद कीजिए 25 वाला कुशन है एक अच्छी प्रकार से फेटी गई 52 पत्तो की गड़ी में से पत्ता निकाला जाता है इसकी प्राइकता ग्याद कीजिए कि यह पत्ता चेरे वाला पत्ता हो और चेरे वाला पत्ता ने हो काफी important कुशन है यह भी आपके जो प्राइकता वाला जो चिप्टर है उसका important कुशन है अब जो आपके section D है यानि भाग दे है इसमें आपके 6-6 नमर वाले कुशन है तो यह वाले कुशन तो आपको अच्छे से त्यार करने ही है जिसमे 26 वाला कुशन आपके graph काता है और graph आपके इज़ी आता है कि निमन रेखिक समीक्रन यूगम को अलेखी विदी द्वारा हल कीजिए और वाई अक्स तदा यूगम द्वारा निरुपित रेखाऊं से निर्मित त्री भुजके सिर्सों की निर्दिसां क्यात कीजिए यह आपके समीक्रन दे रहे हैं तो आपको क् चार हैं जो चारों आपको सरल करनी है इसमें और अठाइस वाला परसन आपके निर्दे सांग ज्यामिति का है बिंदू दे रहे हैं दो इन बिंदू को जोडने वाले रेखा कंड एभी को चार बराबर भागों में अंते विवाजित करने वाले बिंदू के निर्दे सांग ग्याद कीजिए तो ये भी काफी important question है आपके और गुंतिस वाला question है सिद कीजिए कि एक समकॉन त्री भुज के करण का वरग सेस दो बुजाओं के वरगों के योग के बराबर हो सिद करना है और अथुआ में जो कड़ों का मद्दी का ग्याद करनी है मद्दी का ग्याद करनी है और यदि 25 है उसको 52 में बदल दिया जाए तो नया माद्द क्या होगा तो इस तरीके का question तो नहीं आता है आपके आपके जो ग्रूप वाला question आता है तो उस question को आप अच्छे से त्यार कर लिए जैसे ये तीस वाला पहला question है इस question आप क्या सकता है इसमें माद्देख समानत्र माद्दे खिलपी माद्दे कुछ भी पूस सकता है तो इस तरीका question आप जुरूर त्यार करें और वीडियो आपको अच्छा लगए तो 지न वीडियो करें दोस्तों कе साथ शेयर करें और इस पेपर का लिंग का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगं कि महां से आप इस पेपर की पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हैं मिलते हaimerित नए वीडियो में तब तक के लिए थैंक ियू थैंक यू सो त killing